एक बड़ी पुरानी कहावत है, विनाश काले विपरीत बुद्धि। वैसा ही कुछ हुआ है। एक तो पाकिस्तान के अंदर से अब बड़ी बड़ी कंपनियां निकलकर बाहर आ रही हैं। यहाँ तक कि ट्रैक्टर कंपनियों ने भी अब यहाँ पर प्रोडक्शन करना बंद कर दिया है। हालात बेहद खराब हैं, पर इन सब के बीच में पाकिस्तान ने इजराइल को धमकी दे दी। अब इजराइल को जहां धमकी दी है, उसके बाद जयशंकर ने इजराइल के रक्षा मंत्री को फोन भी कर लिया है। जानेंगे इस पूरे घटनाक्रम में क्या कुछ चल रहा है। तो वहीं आखिरकार सीपेक पे सस्पेंशन लेकर आया China, यानी सस्पेंड कर दिया सीपेक को। जानेंगे जियोपॉलिटिक्स में क्या कुछ चल रहा है और Gwadar Port कैसे बन गया है China की कब्र। आइए जानते हैं इन खबरों को विस्तार से। पाकिस्तान की स्थिति बेहद खराब है। पहले तो स्क्रीन पर आप ये तस्वीर देखिए, ये जो प्लास्टिक के बैग है ना, इस प्लास्टिक के बैग में हवा नहीं बल्कि गैस है और ये खाना पकाने वगैरह के लिए लेके जा रहे हैं प्लास्टिक में भर भर के। अब जरा सोचिए कि इनमें आग पकड़ना, ब्लास्ट होना, कोई घटना होना कितना आसान है, कितना ज़्यादा जान जोखिम में डालकर पाकिस्तानी जनता इस वक्त इस हालात से गुजर रही है। वहीं हालात बहुत बुरे हैं। एलपीजी गैस के लिए जनता के लिए ये नौबत आ गई है, तो वहीं आटा एक सौ पच्चीस रुपए किलो बिक रहा है। प्लास्टिक के गुब्बारों में एलपीजी गैस भर रहे हैं लोग। मॉल रेस्टोरेंट बंद होने के आदेश हो गए हैं कि साढ़े आठ बजे तक सब कुछ बंद कर दो। अब धीरे धीरे पाकिस्तान पे कंगाली का असर दिखता हुआ शुरू हो रहा है। डूबता हुआ पाकिस्तान अपनी जनता को खुश करने के लिए अलग अलग बहाने ढूंढ रहा है। जैसे कि पाकिस्तान ने पाँच से छह जनवरी को एक मिसाइल परीक्षण किया और अपनी जनता को खुश करने की कोशिश कर रहा है कि देखो भारत लगातार परीक्षण पे परीक्षण कर रहा है तो हम भी कुछ ऐसा ही कर रहे हैं। लेकिन जनता को चाहिए खाना जो मिल नहीं रहा है। ऊपर से अब पाकिस्तान के लिए सबसे बड़ी समस्या बन गई है कि एक तो अनुदान नहीं मिल रहा है और दूसरा China ने एक बड़ा निर्णय ले लिया है। क्योंकि ये जो ग्वादर इलाका है, ग्वादर इलाका में अब धीरे धीरे बहुत ज़्यादा प्रोटेस्ट बढ़ गया है। अब ग्वादर के लोगों ने ये कहना शुरू कर दिया है कि चाइनीज लोग अगर यहाँ से नहीं जाएंगे तो फिर हम यहाँ पर हथियार निकालने के लिए मजबूर हो जाएंगे। और हालात ऐसे हुए हैं कि सीपेक को लेकर और ग्वादर बंदरगाह को लेकर China अब इस तरीके से फंस गया है कि China को लग रहा है कि हमने जो यहाँ निवेश किया है वो निवेश बहुत बड़ी भूल है।
सीपीसी का पूरा प्रोजेक्ट ही खतरे में पड़ गया है। China ने अब अल्टीमेटम दे दिया है कि हम सीपेक प्रोजेक्ट को सस्पेंड कर रहे हैं। पहले तो बलूचिस्तान, खैबर पख्तूनख्वा के अपने सारे कर्मचारियों को निकाल चुका है China, तो वहीं अब ग्वादर में भी हालात ऐसे बन रहे हैं, ग्वादर से भी China अपने लोगों को निकाल रहा है। वैसे इन सब के बीच में पाकिस्तान के जो नए सेना प्रमुख है जनरल मुनीर, वो China को आश्वस्त करना चाह रहे हैं कि कुछ भी नहीं होगा, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, आप बस सीपेक की परियोजना में सऊदी अरब की एंट्री हो जाए, बस सऊदी अरब इसमें एंट्री कर ले। इस पूरे आश्वासन के लिए जनरल मुनीर इस वक्त सऊदी अरब पहुंचा हुआ है। सऊदी अरब में सऊदी अरब प्रिंस को मनाने की कोशिश कर रहा है कि China के साथ मिलकर सीपेक परियोजना में आप निवेश कर दो। और ये निवेश भी कहाँ? ग्वादर में। ग्वादर में तेल डिपो बनाते हैं, जिस तेल डिपो को China और सऊदी अरब मिलकर बनाएंगे और यहाँ से ईरान से भी तेल मिलेगा China को और सऊदी अरब से भी मिलेगा। China ने अपने लिए पूरी प्लानिंग कर ली, पाकिस्तान को बीच में रखा कि पाकिस्तान को भी मुनाफा हो जाए, लेकिन ग्वादर के जिस तरीके के हालात हो रहे हैं, जिस तरीके का यहाँ पर प्रोटेस्ट चल रहा है, उसे देखकर अब सऊदी अरब भी अपने हाथ पीछे कर रहा है। यही वजह है कि China ने अब यहाँ पर सस्पेंड करने का ऑर्डर दे दिया है। फिलहाल के लिए तो सीपेक की सारी परियोजनाएं रुक गई हैं। अब आगे कब ये शुरू होंगी ये कहना मुश्किल है, क्योंकि जैसे जैसे पाकिस्तान के हालात बन रहे हैं, ये हालात पाकिस्तान को डुबोने वाले बन रहे हैं। पर इन सब के बीच में कहते हैं ना, जब दिया बुझता है तो बुझने से पहले बहुत ज्यादा फड़फड़ाता है, वही हाल पाकिस्तान का है। पाकिस्तान ने इजराइल को धमकी दे दी। इजराइल को धमकी दी अल अक्सा मस्जिद में बेन गिवर के जाने को लेकर। हालांकि पाकिस्तान ऐसा लग रहा है जैसे अपनी मौत को खुद ही बुला रहा है। इजराइल को धमकी देने से क्या होगा? क्या इजराइल मान जाएगा? छह देशों के साथ अकेला युद्ध करने वाला इजराइल क्या एक पाकिस्तान की धमकी से मान जाएगा? बेन गिवर वहां पहुंचे भी और पहुंचने के बाद ये भी साबित कर दिया कि इजराइल अपने हिसाब से चलेगा, किसी दूसरे के दबाव में नहीं आएगा। वैसे आपको बता दें, पाकिस्तान पर हाल फिलहाल में ये आरोप लगते रहे हैं कि पाकिस्तान चोरी छिपे इजराइल के प्रतिनिधियों से मिलता है, क्योंकि उसे इजराइल की टेक्नोलॉजी और हथियार चाहिए, पर सामने में अपनी जनता को ये नहीं कह सकता है कि हाँ हम इजराइल को मान्यता दे रहे हैं। हाल ही में पाकिस्तान के जो प्रतिनिधि हैं यूएन में, उन्होंने भारत को लेकर इस बात को उठाया था कि देखो फलस्तीन मुद्दे पर भारत ने किनारा कर लिया, भारत फलस्तीन मुद्दे पर इजराइल के खिलाफ वोटिंग करने से बचा और उसने यूएनएससी में किसी के खिलाफ वोट नहीं किया, किसी के समर्थन में वोट नहीं किया। पाकिस्तान ने ये कहा कि ये दिखला रहा है भारत ने जिस तरीके से इस पूरे वोटिंग प्रक्रिया से अपने आप को दूर रखा, ये दिखला रहा है कि कश्मीर पर भी कुछ ऐसा ही करेगा भारत, यानी पीओके को लेने के लिए भारत आगे बढ़ेगा। यानी जिस तरीके से फलस्तीन पर कब्जा जमाए जा रहा है इजराइल, वैसा ही कुछ भारत करेगा, ये कहना था पाकिस्तान का। और पाकिस्तान का जो ये डर है कि पीओके को भारत वापस ले लेगा, ये बात भी सही है, क्योंकि कश्मीर में भारत और इजराइल दोनों ही साथ मिलकर काम कर रहे हैं। यहाँ पर कृषि केंद्र खुले हैं और इन कृषि केंद्रों से बहुत ज़्यादा डर लग रहा है पाकिस्तान को। दरअसल ये जो कृषि केंद्र हैं, ये कृषि केंद्र इस इलाके में खेती-बाड़ी को और ज़्यादा अच्छा करने के लिए इजराइल और भारत ने खोला है, पर पाकिस्तान ये कह रहा है कि इसके पीछे इरादा कुछ और है। खैर, जहां एक तरफ पाकिस्तान ने धमकी दे दी इजराइल को, तो वहीं दूसरी तरफ भारत की तरफ से भारतीय विदेश मंत्री ने फोन किया और इजराइल के मंत्री से बात किया, कोहेन से बातचीत की और इस बातचीत का ब्यौरा भी शेयर किया। और मजे की बात यह है कि जो ब्यौरा शेयर किया ना, ट्वीट किया, उस पे साफ लिखा हुआ था कि हम आपस में बात कर रहे हैं कृषि केंद्र को लेकर कि कैसे हम यहाँ पर खेती बाड़ी को और अच्छा कर सकते हैं और अच्छा बढ़ा सकते हैं। हम अपने पार्टनरशिप को इकोनॉमी, सिक्योरिटी, इनोवेशन और फ्री ट्रेड एग्रीमेंट में कैसे आगे ले जा सकते हैं, इसको लेकर हम बात कर रहे हैं। पाकिस्तान के लिए ये बड़ा ही टेंशन देने वाला वर्ड होगा। वैसे इन सब मामले में आपकी क्या राय है, comment कर जरूर बताएं। जल्द मिलते हैं अगले वीडियो में नई खबर के साथ।